नमस्कार, मैं Beenu Jaiswal, मेरे चैनल Curry Sauce में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर आज मैं khichdi पर्व है और मैं khichdi बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने चावल ले लिया है और ये छोटे दाने का चावल है, जिसे आप गोपाल भोग कनकजीर के नाम से जानते होंगे। तो हमें बासमती चावल khichdi बनाने में नहीं लेनी है, कोई भी चावल लीजिए लेकिन वो नई हो और वो बासमती चावल बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने उड़द की दाल ली है। उड़द की दाल वन फोर्थ कप है और यहाँ पर ये बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट है उड़द की दाल। और यहाँ पर मैंने आधा कप मूंग की दाल भी ली है। तो उड़द की दाल की khichdi khichdi के दिन ज़रूर बनती है। तो यहाँ पर चावल में मैं उड़द की दाल और मूंग की दाल को मिक्स कर दूँगी और यहाँ पर अच्छी तरह से इसे धुल लूँगी। दो से तीन बार अच्छी तरह से पानी से इसे मैं वॉश कर ली हूँ और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसे साइड में रखेंगे ताकि ये थोड़े से फूल जाए हमारे दाल और चावल। और यहाँ पर ढेर सारी सब्जियाँ मैंने कट कर ली हैं। सब्जियाँ आप अपने मनपसंद कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मटर छील ली है, गोभी आलू कट कर लिया है और मैंने इसमें प्याज और लहसुन भी डालूँगी। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। इससे भी इस तरह से khichdi बनाइए तो बहुत ही अच्छी बनती है। तो यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ कट कर ली हैं और चलिए स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ आपको कि khichdi मैं यहाँ कैसे बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने पॉट रख दिया है khichdi बनाने के लिए और उसके बाद हम इसमें रख डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, क्योंकि हमारे उत्तर भारत में हम सरसों का तेल ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो मैं cooking लगभग सरसों के तेल में ही सभी करती हूँ। और यहाँ पर अब हम डाल देंगे आलू और गोभी को, और ये जो है हमारे आलू और गोभी जो है एक साथ भुनेंगी। तो इसे आप कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन जब भून करके डालिए तो स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो इस नाते हम आलू गोभी को बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे। तो यहाँ पर आलू गोभी हमारा भुन रहा है और जब ये भुन जाएगा तब इसे हम निकाल करके एक बर्तन में रख लेंगे। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए हमारा आलू गोभी इस तरह भुन गया है और इसे अब हम निकाल करके एक प्लेट में रख लेंगे साइड में। और, और उसी पॉट में मैंने फिर से सरसों का तेल ऐड कर दिया है और फिर इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे कि जीरा डाल दिया है मैंने, यहाँ पर दो लौंग डाली है मैंने, एक बड़ी इलायची डाली है, एक छोटी इलायची डाली है और थोड़े से दालचीनी के टुकड़े डाल दिए हैं। तो इन सब के साथ khichdi का टेस्ट बहुत अच्छा आता है जब तड़का हम इस तरह से बनाते हैं। तो यहाँ पर दो तेज़पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च भी मैंने डाल दी है और इसे हम अच्छी तरह से गुलाबी करके फिर इसमें ग्रेट किए हुए अदरक, लहसुन ग्रेट किया हुआ और हरी मिर्च को डाल करके हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन का प्रयोग किया है और अगर आप लहसुन नहीं खाना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं, तो सिर्फ अदरक और हरी मिर्च आप इसमें डाल दीजिए। फिर यहाँ पर जब अदरक और हरी मिर्च भुन गई है तो मैंने प्याज को डाल दिया है और प्याज को भी हम अच्छी तरह से गुलाबी होने तक भुनेंगे। और इस समय इसमें डाल देंगे हींग। हम हींग मेन इंग्रेडिएंट है और इसके बिना khichdi का टेस्ट नहीं अच्छा आएगा, तो स्किप ना करें इसे और हींग ज़रूर इसमें डालें। तब तक प्याज हमारे भुन रहे हैं धीमी आंच पर, तब तक हम कट कर लेते हैं थोड़ी सी हरी धनिया। और प्याज हमारे देखिए भुन करके तैयार हो गए हैं। तो अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार आप इसमें लाल मिर्च पाउडर डालें और इसमें डालूँगी घर का बना हुआ गरम मसाला और थोड़ा सा पानी डालकर इसे भूनेंगे, नहीं तो सूखे मसाले जो हैं वो जलने लगते हैं हमारे और मैंने फ्लेम को स्लो ही रखा हुआ है। तो जब हमारे मसाले बहुत ही अच्छी तरह से भुन जाएँगे और एक अच्छी सी महक आने लगे इसमें से, तब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से अपने टमाटर को। तो यहाँ पर मसाले हमारे बहुत अच्छी तरह से भून करके तैयार हैं और इसमें अब हम डाल देंगे एक बड़े साइज़ का टमाटर कटा हुआ और नमक भी डाल देंगे ताकि टमाटर भी अच्छी तरह से गल जाए मसालों के साथ और ये भुन जाए। जब ये भुन जाएँगे तो khichdi में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इस नाते टमाटर को ज़रूर भुनें और फिर इसके बाद हम khichdi को बनाएँगे, क्योंकि जब भी हम सारे मसाले भून लेते हैं तो khichdi जब पकती है तो बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है, क्योंकि khichdi जो है वो पानी में पकेगी और सारी cooking जो हमारी हो जाती है। तो यहाँ पर मसाले भुन गए हैं, पानी मैंने निकाल दिया है चावल और दाल से और इसे अब हम इस पॉट में ऐड कर देंगे सारे चावल दाल को और इसके बाद इसे हम थोड़ी देर चलाएँगे ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो मसालों के साथ दाल और चावल। तो यहाँ पर सब सारी चीज़ों को मैंने इस तरह से मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें डाल देंगे मटर को। तो मटर भी आप अपनी इच्छा के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी मटर डाला है और इसे भी हम अच्छी तरह से khichdi में मिक्स कर देंगे। तो इसके बाद इसमें हम मेन इंग्रेडिएंट डालेंगे देसी घी, जिसके बिना khichdi का टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो ज़रूर एक चम्मच इसमें देसी घी डालें और इसमें ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। तो यहाँ पर देसी घी को भी डाल करके हम इसमें चलाएंगे अच्छी तरह से और फिर इसमें हम डालेंगे पानी। यहाँ पर पहले मैं एक लीटर पानी डालूँगी और यहाँ पर कुल पानी जो है इसमें दो लीटर लगा है, लेकिन पहले एक लीटर पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे कुछ इस तरह से। और फिर इसमें हम डाल देंगे आलू और गोभी जो हमने फ्राई करके रखी हुई थी, क्योंकि ये khichdi के साथ ही पकेगा तो इसमें आधा लीटर पानी मैंने और डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा नमक। मैंने एक चम्मच नमक पहले डाला था, तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालें जितनी की आपकी khichdi हो। और फिर इसके बाद यहाँ पर मैं तेज़पत्ते को निकाल दूँगी बाहर और इसे अब हम पकने देंगे ढक करके। तो यहाँ पर हम ढक्कन लगा देते हैं और पहले फुल फुल फ्लेम पे हम पकाएंगे इसे और उसके बाद इसको स्लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि उबाल जब तक आ जाए। तो यहाँ पर देखिए उबाल आ रहा है, फुल फ्लेम पे मैंने किया हुआ है और बीच-बीच में इसे हम एक दो बार चलाते भी रहेंगे, इस बात का भी ध्यान रखना है। तो जब जब मैं चलाऊँगी तब तब मैं आपको दिखाती रह रही हूँ कि ये देखिए इस तरह से उबल रहा है khichdi और मैंने फ्लेम जो है वो स्लो कर दिया है और इसे हम ढक करके पकाते हैं। तो जब हमारी khichdi कुछ इस तरह से हो जाए, देखिए पक रही है और इस तरह से चलाते रह रही हूँ तो चावल अच्छी तरह से गल रहा है और ये जब जब पकती है तो इस तरह से थिक होती जाती है। तो आपकी जब भी khichdi इस तरह से पक जाए, अगर आपको ऐसे ही खानी है तो आप फटाफट इसे सर्व कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी सी लेट से खानी है तो थोड़ी सी पानी इसमें गर्म और मिलाएंगे, क्योंकि khichdi बन कर के रख जाती है तो वो जमती रहती है। तो इस नाते इसको अगर आप गरम-गरम खा लीजिए इस तरह से तो ठीक है, नहीं तो थोड़ा सा पतला इसे करूँगी मैं। तो यहाँ पर आधा लीटर पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी। तो ये कुल दो लीटर पानी इसमें हमने यूज़ किया है इतनी khichdi में, जिसमें मैंने 250 ग्राम चावल लिया था, आधा कप दाल ली थी मूंग की और वन फोर्थ कप मैंने उड़द की दाल ली थी। और बाकी सब्जियां हैं तो इस हिसाब से इसमें दो लीटर पानी डाल करके और ये khichdi तैयार हो चुकी है। तो इस तरह से हमारी khichdi तैयार हो गई है। और देखिए आलू भी इस तरह से गल गए हैं और गोभी भी टूटा नहीं है। तो आप इस तरह से khichdi बनाएंगे तो आपकी khichdi बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होगी। और इस Makar Sankranti आप इस khichdi को बनाइए, अपनों के साथ खाइए और खिलाइए, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है, यकीन मानिए। तो यहाँ पर मैंने धनिया की पत्ती भी थोड़ी सी डाल दी है और अब इसके लिए एक अच्छा सा तड़का भी तैयार करूँगी। तो सबसे पहले इसे हम गैस से उतार लेते हैं और यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन लिया है और इसमें डाला है मैंने देसी घी और उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। तो यहाँ पर जीरा और हींग के तड़के का टेस्ट khichdi के ऊपर बहुत अच्छा आता है, तो इसे स्किप ना करें। और यहाँ मैंने ढक्कन हटा दिया है और ले लिया है मैंने थोड़ी सी कश्मीरी रेड चिली पाउडर और ये तीखी नहीं होती है, बस कलर अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही हम मिर्ची डालेंगे और उसके बाद तुरंत ही हम इसके ऊपर तड़का लगा देंगे। तो जब आप इस तरह से तड़का लगाएंगे तो आपकी khichdi बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। इसे मिक्स करेंगे और इसे गर्मा-गर्म हम सर्व करेंगे। तो इस तरह से ज़रूर बनाइए इस Makar Sankranti khichdi और बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में कि मेरी khichdi आपको कैसी लगी। और recipe पसंद आएगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर मैंने khichdi को सर्व कर दिया है और इस पे मैंने डाल दिया है थोड़ी सी देसी घी, जो बिना इसकी khichdi की स्वाद में बहुत कमी रह जाती है। तो यहाँ पर मैंने papad और सलाद से सर्व कर दिया है। आप अचार, रायता किसी चीज़ से भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इसे एंजॉय करते हैं। मेरी khichdi बन गई है और मेरी प्लेट तैयार है। तो आप भी इसे बनाइएगा ज़रूर से और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपकी khichdi कैसी बनी है। तो इसी के साथ हैप्पी Makar Sankranti और हैप्पी khichdi आप सभी देशवासियों को।